है समोसा गर्मा गर्म अभी यहाँ की मुझे सफ़ाई करनी ही है। देखिए बे, बेडरूम का तो लगभग गुड मॉर्निंग, कैसे हो आप सब? मैं शांति स्वागत करती हूँ अपने यूट्यूब चैनल gaonkishanti में, और मैं आ गई हूँ बनारस से अपने घर। आते टाइम का मैंने कोई भी वीडियो नहीं शूट किया और ना मैंने आने के बाद, क्योंकि मैं कल रात को आई हूँ सात बजे के बाद, और आने के बाद कैसे भी दो रोटी बना के खा के सो गए थे, कुछ रीज़न था, थोड़ा बहुत चलता रहता है अप डाउन लाइफ में। तो अभी मैं बता दूं आप सबको कि किचन में कहाँ से क्लीन करूँ मुझे खुद नहीं <laughs> समझ में आ रहा है। इन चार दिनों में जो किचन की दुर्दशा मैं बोलूँगी हुई है ना, उसकी कल्पना नहीं कर सकते। वैसे रम्या के पापा बना के खाना खा के और खिला देते हैं, यही बहुत बड़ी बात है। तो मैं उनसे ये इस बात की कोई शिकवा शिकायत नहीं करने वाली कि किचन आपने इतना गंदा क्यों रखा है। तो ऐसा होता है ना कई बार कि हमें ये समझ में नहीं आ पाता है कि हम काम, अच्छा बिंदी यहाँ लगी हुई है, हम काम कहाँ से शुरू करें और कहाँ से ख़त्म करें और कौन सा काम पहले करें। तो अरु आज है दिन संडे का, और अरु की जो स्वेटर और क्या होता है ब्लेजर, ब्लेजर वो मुझे देखना है कि वो पिछले साल मैं लेके आई थी या मैं पिछले साल का है, मतलब मुझे याद नहीं आ रहा। तो अगर वो छोटा हो गया होगा तो आज ही हम जाएंगे लेने के लिए, या रम्या या रम्या के पापा चले जाएंगे, दोनों लोग, मैं नहीं जाऊंगी। और सबसे पहले मेरे बाल ना ऐसे हो गए, आप देख रहे हैं पूरे चिपट से गए हैं धूल मिट्टी से। मैंने हेयर वॉश किया ही नहीं, तो मैं चाह रही हूँ बालों में ऑयलिंग करने और किचन क्लीन करके, और मैं क्या क्या चीज़ें आज करती हूँ वो देखिएगा। I hope कि आपको ये ब्लॉग, ये वीडियो बहुत बहुत अच्छी अच्छी मैं बातें करने वाली हूँ, मुझे ऐसा लग रहा है, अब मुझे लग रहा है, मैं बता रही हूँ आप सबको। तो सबसे पहले मैंने कल से ही फ़ोन को चार्ज में नहीं लगाया है, मेरी वीडियो पहले से अपलोड थी तो मैंने फ़ोन मतलब शेड्यूल में थी, वीडियो खुद ही पब्लिक हो गई, कोई उसका हो ही नहीं था। तो मैं अभी फ़ोन को लगा रही हूँ, मैंने लगा दिया चार्ज में। हम मिलते हैं आप सबसे बस थोड़ी देर के बाद।
उसके बाद किचन के पूरे स्लैब की मैंने क्लीनिंग करी और उसके साथ साथ में जितने भी हमारे डब्बे थे, चीनी, चाय पत्ती, मसाले, उनको भी मैंने कपड़ा गीला कर कर के सारा पोंछ के ऊपर के साइड में रख दिया है ताकि वो सूख जाए। और कुछ मसाले मैंने धूप में रखे हुए हैं और जैसे वो सूख जाएंगे, थोड़ी सी धूप लग जाएगी तो उनको मैं उनमें ले जाके मैं अच्छे से मसाले भर के रख दूँगी। तो यहाँ पे हमारा किचन क्लीनिंग का काम हो गया है। अब आते हैं हम यहाँ पे।
देखिए, इतनी सारी चीज़ें न कहीं कुछ भी नहीं मिल रहा है। पता नहीं, मैं नहीं थी ना तो इन लोगों ने, इन्होंने क्या क्या किया है, मुझे समझ नहीं आ रहा। सारी चीज़ें को इधर से उधर कर दी गई है। मेरा तो एकदम वो मैंने सब अभी अरेंज करूँगी ना, फिर आपको समझ में आएगा कि मैंने क्या किया। तो सबसे पहले मैं इनमें से लिपस्टिक हटा लेती हूँ। ये मेरी हेयर एक्सेसरी, ऐसा तोड़ा मड़ोड़ा मोड़ा गया है ना चीज़ों को। ए बुची, कहाँ बड़ा बेटा?
उसके बाद यहाँ पे ये मेरा मतलब मैंने इतनी ट्रैवल करी है, कभी कभी यहाँ कभी वहाँ, एक पैर बनारस तो एक पैर घर पे, ऐसा रहा हुआ है। तो पूरा ये जो बेड है ना, ये ब्राउन मतलब थोड़ा सा चॉकलेटी कलर का ऐसा ब्राउन है। थोड़ी भी यहाँ पे धूल या धूप मतलब ऐसे आती है ना तो पूरा जम सा जाता है और बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। और यहाँ पे ये वाले जो इसके बॉक्स खुलते हैं ना साइड साइड में, ये इतना मेरा जुगाड़ू जगह है। पूरे मैंने ना पूरा अपना मेकओवर करा हुआ है, इतना जुगाड़ू जगह है। यहाँ पे मेरे बहुत सारे हैंड बैग, तो इतनी चीज़ें हैं जो मेरी इसी में मैं यहाँ पे रखती हूँ और मुझे कोई दिक्कत भी नहीं होती है। तो मैं इसको क्लीन करके और फिर मैं इसको अच्छे तरीके से साफ़ कर लूँगी।
है समोसा गर्मा गर्म। अभी यहाँ की मुझे सफ़ाई करनी ही है। देखिए बे, बेडरूम का तो लगभग फाइनल हो चुका है। पूरा बेड मैंने क्लीन करके बेडशीट डाल दी है। ड्रेसिंग टेबल के पूरे शीशे वगैरह मैंने क्लीन कर दिए हैं। ये सूट बस मुझे वॉश करना है, बाकी मैंने इन बैग्स में सारी चीज़ें डाल दी हैं। और ऐसे जैसे बैंगल्स वगैरह मैंने यहाँ पे रख दिए, जो चीज़ों का यूज़ बहुत जल्दी नहीं होना है। कुछ चीज़ें यहाँ पे मैंने निकाली, ये वाली लेस मेरी रह गई थी। चद्दरें मैंने इस वाले सेक्शन में डाली हैं। सारे मेरे ब्लाउज़ मैंने इस वाले बॉक्स में डाला हुआ है। देखिए जितना हो सकता था उतना पूरा किचन को क्लीन कर दिया है। बाकी डब्बे उब्बे सारे जो है ना, उनको मैं अभी बैंगन की सब्ज़ी काटने जा रही थी। मैं सोचा मैं सब्ज़ी काट लूँ ना, काट के ना रख लूँ, फिर मैं जा रही हूँ सीधे नहाने, क्योंकि अभी लेट बहुत ज़्यादा हो गया और आज मैंने नाश्ता में हमने समोसा वगैरह भी खा लिया हुआ है। और अभी तो भी अभी फ्रिज के ऊपर देखिए कितनी धूल जमी है, इसको भी मैं क्लीन कर ही लेती हूँ। तो एकदम डीप क्लीनिंग आज हो गई मेरे खासकर किचन और बेडरूम की, वहाँ से भी बहुत सारा कचरा निकला है और सब कुछ हो गया। तो ये चीज़ें तो होनी ही होनी है। दो दो घरों की ज़िम्मेदारी है, वहाँ भी जाके बहुत सारी चीज़ें करना, यहाँ भी आके बहुत सारी चीज़ें करना। और मैंने पानी नहीं पिया आज, मुझे याद आ रहा है। तो मिलती हूँ आप सबसे थोड़ी देर में।
तो यहाँ पे मैं आलू, बैंगन, टमाटर की सब्ज़ी बनाऊँगी। मतलब कि अभी ना बैंगन के सीज़न है तो बहुत अच्छे भी लगते हैं, एकदम अच्छे से घुल के सब्जियाँ बनती है। तो यहाँ पे मैंने टमाटर काट के अच्छे तरीके से डाल दिया हुआ है और सब्ज़ी हमारी लगभग लगभग कंप्लीट हो चुकी है। और उसके बाद यहाँ पे देखिए मैंने थोड़ा सा ना मैंने दूध गर्म करा हुआ है, दूध चूरा खाने के लिए। और यहाँ पे ये लग गई अरम्या की प्लेट तो मैं अरम्या को अभी दे के आऊँगी।
रम्या तैयार हो गई है। <laughs> देखिए, बहुत दिनों के बाद आपको रम्या दिख रही हैं। और ये वाली ड्रेस ना अरू की हम लेके आए थे। अरू दिखाओ इधर। ये वाली ड्रेस ना मैं अरू के लिए लेके आई थी जब हम गाजीपुर शॉपिंग के लिए गए थे तब। और रम्या जा रही है अपने स्कूल की कुछ चीज़ें लेने के लिए। बाय बाय। बोले आना जो मैंने बोला है। मैं नहा धो के पूजा करके मैं अभी आई हूँ जस्ट, और अब मैं जा रही हूँ खाना बनाने के लिए। और धूप तो बिल्कुल हुई ही नहीं है आज, एकदम बादल बादल से घिरे हुए हैं, मौसम ऐसा लग रहा है बहुत ठंडा ठंडा सा हो गया है। और इतना सारा आज मेरे को <laughs> लेट हुआ है। तो चलिए फटाक से पहले चलते हैं किचन में, देखते हैं। वैसे मैं सब्जी रोटी ही बनाने वाली हूँ।
उसके बाद यहाँ पे देखिए ये है गुलाब जामुन। तो आइए आप सब भी गुलाब जामुन खा लीजिए। और ये वीडियो थोड़ा टाइम पहले की वीडियो है। और यहाँ पे मैंने निकाल के रखा है, ये भगवान जी को मैं भोग ले ले, ले जाऊँगी लगाने के लिए।
क्या आ गया है अब ये जाएगा रम्या के पापा को।
और मैं यहाँ पे भगवान जी को भोग
ले
पानी।
ये दो मैं खाऊंगी, ये मैं अरु को ले जाके दूंगी। गाजीपुर से गरम गरम गुलाब जामुन आए हैं। यहाँ पे रम्या चेंज कर लिए।
उसमें मैं सॉक्स उतार लूँ पहले।
लो ये फोल्ड करके रख देना अपना।
अच्छा ठीक है फिर। अच्छा ठीक है।
और फिर उसके बाद यहाँ पे मैं बना रही हूँ चाय। तो यहाँ पे ना मैं अदरक, इलायची, लौंग इन सभी चीज़ों को अच्छे से कूट के और मैं फिर मैं इसमें डालती हूँ। और या तो मैं तुलसी पत्ता डाल देती हूँ या फिर उसके जो मंजरी होती है ना उसको भी मैं इसमें यूज़ कर लेती हूँ। बहुत मतलब है टेस्टी के साथ साथ में हमारे स्वास्थ्य के लिए भी बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। तो यहाँ पे देखिए हमारी एकदम अच्छी सी चाय बन के रेडी हो गई है। तो मैं यही डालती हूँ। आजकल ना मैं लौंग, इलायची, अदरक इन सारी चीज़ों को मैं ज़रूर ऐड करती हूँ चाय में कि टेस्ट के साथ साथ हमारे हेल्थ का भी अच्छे तरीके से ख्याल हो जाए। तो चाय कैसी बनी है, जितने भी चाय पीने वाले पसंदीदा लोग हैं वो मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। और इसी उम्मीद के साथ मिलते हैं आप सबसे कल के अगले वीडियो में। तब तक के लिए आप सब अपना बहुत बहुत सारा ख्याल रखिए।